Hello friends, welcome back to study with Gyan Prakash. तो हम लोग पढ़ रहे हैं NCERT की हिस्ट्री। इसमें हम लोग कक्षा 6 से लेकर 12 तक की जो भी NCERT की हिस्ट्री है उसको डिस्कस कर रहे हैं और क्लास वाइज आगे बढ़ रहे हैं। तो कक्षा 6 की जो किताब है our past यानी कि हमारे अतीत, उसके अब तक 2 चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। आज तीसरा चैप्टर हम लोग करेंगे डिस्कस। चैप्टर 1 और चैप्टर 2 देख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। आज का चैप्टर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आरंभिक नगर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और देखिए ये जो सीरीज है ये क्रमशः आगे बढ़ेगी। सबसे पहले तुम लोग क्या पढ़ रहे हैं, और यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम लोग हिस्ट्री कंप्लीट करेंगे। हिस्ट्री के बाद हम लोग चलेंगे फिर ज्योग्राफी पर, ज्योग्राफी के बाद हम लोग पढ़ेंगे पॉलिटी, पॉलिटी के बाद फिर हिंदी, और इसी प्रकार से बाकी की जो सब्जेक्ट है उसको भी कंप्लीट कर लेंगे। तो एक बहुत ही बेहतर सीरीज है आपके लिए। अगर आप टीजीटी पीजीटी तैयारी कर रहे हैं, किसी विषय की तैयारी कर रहे हैं, तो भी ये सीरीज आपकी काफ़ी हेल्प करेगा। स्टैटिक जीके और जीएस के लिए तो यह बिल्कुल बेस है। अगर आप इस सीरीज को एक बार देख लेते हैं तो फिर आपको जो है सामान्य अध्ययन में अच्छे खासे अंक लाने से कोई रोक नहीं सकता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Chapter 3 आरंभिक नगर। और आपको बता दें कि NCERT की एक अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको, और उस प्लेलिस्ट को आप NCERT study with Gyan Prakash लिखकर कहीं से भी सर्च कर सकते हैं, गूगल से या फिर यूट्यूब से। चलिए स्टार्ट करते हैं और आज है Chapter 3। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको छोड़ देना उचित होगा, क्योंकि हम टू दी पॉइंट ही पढ़ेंगे। अगर आपको ये कहानी पढ़नी है तो आप NCERT की जो पीडीएफ है डाउनलोड करने का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से जाकर डाउनलोड कर लीजिए और इसको पढ़ लीजिएगा। बात करते हैं हड़प्पा के बारे में। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर हम बात करें हड़प्पा, हड़प्पा सभ्यता के बारे में, तो अक्सर पुरानी इमारत अपनी कहानी बताती है। लगभग 150 साल पहले जब पंजाब में पहली बार रेलवे लाइनें बिछाई जा रही थी, तो इस काम में जुटे इंजीनियरों को अचानक हड़प्पा पुरास्थल मिला, जो आधुनिक पाकिस्तान में है। उन्होंने सोचा कि यह एक ऐसा खंडहर है जहां से अच्छी ईंटें मिलेंगी। मतलब उनको यह समझ में नहीं आया कि यह बहुत ही ऐतिहासिक महत्व की धरोहर है जो हमको मिल गई है बाई लक। तो बस उनके दिमाग में यह आया कि यहाँ से ईंटें मिल सकती हैं, वो भी रेडीमेड ईंटें। तो क्या हुआ कि जो इंजीनियर थे वो हड़प्पा के खंडहरों से हजारों ईंटें उखाड़ ले गए रेलवे लाइन को बनाने के लिए, और इस तरीके से कई इमारतें पूरी तरह से नष्ट हो गईं। इसके बाद लगभग 80 साल पहले पुरातत्वविदों ने इस स्थल को ढूंढा और तब पता चला कि यह खंडहर, मतलब 150 साल पहले इस स्थल पर मानव पहुंच चुका था, लेकिन 80 साल पहले जो पुरातत्वविद होते हैं उन्होंने इस स्थल को खोजा, तब पता चला कि यह खंडहर उपमहाद्वीप के सबसे पुराने शहरों में से एक है।
चूंकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई थी, इसलिए बाद में मिलने वाले इस तरह के सभी पुरास्थलों में से जो इमारतें और चीज़ें मिली उन्हें हड़प्पा सभ्यता की इमारतें कहा गया। इन शहरों का निर्माण लगभग सैंतालीस सौ साल पहले हुआ था। अब से लगभग सैंतालीस सौ साल पहले, मतलब ये समझिए कि ईसा पूर्व सत्ताईस सौ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इन नगरों की विशेषता क्या है, तो सबसे पहले तो आप ये मैप देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट मैप है ये। और यहाँ पर देखेंगे, अच्छा बताओ ये वाला एरिया कौन सा है, ये वाला एरिया, तो देखो ये है गुजरात, ठीक है, ये गुजरात वाला एरिया है। और यहाँ पर देख रहे हैं आप, ये है लोथल। लोथल जो है, ये जो है यहाँ पर जो लोकेशन है ये खंबात की खाड़ी कही जाती है, ठीक है। और खंबात की खाड़ी ये अरब सागर में स्थित है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो देखो ये सिंधु नदी बहती है। सिंधु नदी की जो सहायक नदियां हैं उसके बारे में भी आप यहाँ पर देखिए, झेलम नदी है। झेलम मुख्य रूप से आकर कहाँ मिलती है, सिंधु में मिलती है। इसके बाद देखेंगे अगर आप तो ये नदी देखिए आप, ये कौन सी नदी है, ये चेनाब नदी है। चेनाब में कुछ सहायक नदियाँ आकर जुड़ती हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं कि चेनाब नदी में रावी नदी आकर मिल जाती है। इसके अलावा अच्छा ये लोकेशन राखीगढ़ी है और ये कालीबंगा है। राखीगढ़ी कालीबंगा का नाम भी आप सुनेंगे। और इसी प्रकार से सोतका को नामक जगह ये यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है। तो ये लोकेशंस आप याद रखना। फिलहाल देखिए यहाँ पर क्या बताया गया कि ये नगर आधुनिक पाकिस्तान, अच्छा देखो ये भारत हो गया ना, इसके बाद ये जो एरिया मिलेगा आपको ये पाकिस्तान है, इसके बाद जो मिलेगा वो अफगानिस्तान है। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान की। तो देखो फ्रेंड्स, ये जो सिंधु नदी है, अब नदी जो होती है जल का स्रोत होती है, तो क्या होता है कि जो मानव रहता है, मानव और जल का कितना गहरा संबंध है आप समझ रहे होंगे। पीने के अलावा व्यापार करने, यात्रा करने में भी नदियां सहायक होती हैं। तो ज़्यादातर जो प्राचीन सभ्यताएं थी वो नदियों के किनारे ही विकसित हुई। तो यहाँ पर देखिए ये नगर आधुनिक पाकिस्तान के पंजाब और सिंध प्रांतों, भारत के गुजरात, अब गुजरात वाला एरिया आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये धौलावीरा, सुरकोटदा, ये सब गुजरात में मिलेगा आपको। और ये चन्हुदड़ो है और ये लोथल है। तो लोथल जो है, अच्छा यहाँ से एक बंदरगाह भी मिला है, एक बड़ा तालाब मिला है, आगे हम पढ़ेंगे। तो क्या हुआ कि ये सारे स्थल जो हैं, यानी कि पंजाब और सिंध प्रांत जो कि पाकिस्तान में वर्तमान में है, भारत में गुजरात, राजस्थान, हरियाणा और पंजाब प्रांतों में ये लोकेशंस मिली हैं और इन सभी स्थलों से पुरातत्वविदों को अनोखी वस्तुएं मिली हैं, जैसे कि मिट्टी के लाल बर्तन मिले हैं जिन पर काले रंग के चित्र बने हैं, पत्थर की बाट मिली है, मुहरें मिली हैं, मनके, तांबे के उपकरण और पत्थर के लंबे ब्लेड भी मिले हैं। इन नगरों की विशेषता क्या थी? इन नगरों में कई को दो या उससे ज़्यादा हिस्सों में विभाजित किया गया है।
प्राय जो पश्चिमी भाग होता था, अगर आप देखेंगे कोई भी नगर है तो नगर का जो पश्चिमी हिस्सा होता था इस साइड का, ये हिस्सा क्या होता था, ये ऊंचाई पर बना होता था और पूर्वी हिस्सा जो था वो बड़ा था लेकिन निचले हिस्सा, लेकिन निचले इलाके में बना था। ऊंचाई वाले भाग को पुरातत्वविदों ने ये जो हिस्सा था इसको नगर दुर्ग कहा और निचले हिस्से को क्या कहा, निचला नगर। ठीक है, दोनों हिस्सों की चार दीवारियां पके ईंटों से बनाई जाती थी और ये ईंटें थी काफ़ी अच्छे तरीके से पकाई जाती थी और उन उससे जो चिनाई हुई जो दीवारें बनी वो आज तक मौजूद हैं, तो ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। कुछ नगरों के नगर दुर्ग में कुछ खास इमारतें बनाई गई। मिसाल के तौर पर मोहनजोदड़ो में एक खास तालाब बनाया गया था, महान स्नानागार जिसे कहा गया, इसका नाम आपने जरूर सुना होगा। इस तालाब को बनाने में ईंट और प्लास्टर का इस्तेमाल किया गया था। पानी का रिसाव रोकने के लिए प्लास्टर के चारों ओर चारकोल की परत चढ़ाई गई थी और इस सरोवर में उतरने के लिए दोनों तरफ से सीढ़ियाँ बनी थी, चारों ओर कमरे बने थे। और इसमें पानी कहाँ से आता था, तो वर्तमान समय की तरह तो उस समय इंजन या पंप तो था नहीं, तो कुओं से पानी उसमें भरा जाता था। इस्तेमाल करने के बाद इसे खाली कर दिया जाता था। और यहाँ पर शायद जो उस समय के विशिष्ट नागरिक होते रहे होंगे उनको जो है विशेष अवसरों पर स्नान करने के लिए यहाँ पर वो आते रहे होंगे। कालीबंगा और लोथल, ये लोकेशन देखिए, ये आपका लोथल हो गया और कालीबंगा भी। तो जैसे अन्य नगरों में अग्निकुंड भी मिले हैं, मतलब वहाँ पर संभवतः ये जो अग्निकुंड रहे होंगे वो यज्ञ करने के लिए रहे होंगे। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल जैसे कुछ नगरों में बड़े-बड़े भंडार गृह मिले हैं, भंडार गृह जहाँ पर अन्न वगैरह को स्टोर किया जाता था। ये महान स्नानागार का की चित्र है, मतलब तस्वीर है। आप थोड़ा सा देखिए इसको, मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि आप इसे और अच्छे तरीके से समझ पाएँ। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं इस महान स्नानागार को, बहुत ही दिव्य है ये। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये वाला जो पोर्शन है यहाँ पर आप उतर के, मतलब यहाँ से देख सकते हैं आप, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं ना ये वाला पोर्शन, तो ये वाला जो पोर्शन है, अच्छा इधर से देखो सीढ़ी बनी हुई है उतरने के लिए और इधर से भी सीढ़ी बनी हुई है। अब ये तस्वीर जो है इस साइड से ले गई है तो ये सीढ़ियाँ आपको नहीं दिख रही हैं, लेकिन ये दिख रही है, तो इसी प्रकार से इधर से भी सीढ़ी बनी हुई थी। इसके चारों ओर आप देख रहे हैं कि उतरने के लिए जो पार्ट बनाए गए हैं, चल, मतलब चलने फिरने के लिए ये कमरे भी बने हुए हैं। तो ये काफ़ी मतलब ऐसी चीज़ें हैं जो कि वास्तव में ये एक नमूना वहाँ उस समय का प्रदर्शित करती हैं कि उस समय कितनी एक उच्च स्तरीय सभ्यता जो थी वो धरती पर रहती थी और उसका विकास हुआ था। तो हड़प्पा के नगरों में जो ईंटों की चिनाई होती थी उसको भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, काफ़ी शानदार तरीके से चिनाई की जाती थी। आप सोचिए कि ये जो लगभग सैंतालीस सौ साल पहले, हो सकता है कि ये सभ्यता छः हज़ार साल पहले रही हो, लेकिन ये किताबों में तो सैंतालीस सौ साल पहले बताई जाती है। तो उस समय की दीवार, उस समय की इमारतें आज तक यहाँ पर मौजूद हैं।
इन नगरों के घर आमतौर पर एक या दो मंजिले होते थे और घर के आंगन के चारों ओर कमरे बनते थे। जैसे कि आजकल बनता है ना कि अगर आप आपका घर बनता है तो बीच में क्या होता है, आंगन होता है। ये गाँव की पद्धति होती थी, उसके चारों तरफ कमरे बनाए जाते थे। लेकिन अब तो प्राय फ्लैट है, फ्लैट का कल्चर ही अलग है। अधिकांश घरों में एक अलग स्नानागार बाथरूम होता था। घरों में कुएं भी होते थे, उसमें हैंडपंप वगैरह रहे नहीं होंगे। कई नगरों में ढके हुए नाले भी होते थे, इन्हें सावधानी से सीधी लाइन में बनाया जाता था। हर नाली मतलब जल निकासी की एक शानदार व्यवस्था इसमें की जाती थी। घरों से नालियां निकलकर एक जो सड़क के किनारे नालियां बनती थी उसमें जाके खुलती थी और इसके बाद ये नालियां जाकर एक बड़े नाले में मिल जाती थी। तो जल निकासी की शानदार व्यवस्था इसमें की गई थी। नालों के ढके होने के कारण इसमें जगह जगह मेन होल बनाए जाते थे, जिनके जरिए इनकी देखभाल और सफाई की जाती थी। घर, नाले और सड़कों का निर्माण योजनाबद्ध तरीके से एक साथ किया जाता था। तो आप यहाँ पर देखिए, ये देखो सड़क है, ठीक है, ये तो मकान हो गया, ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं मकान की तस्वीर है। ये सड़कें हैं, बीच में देखो जैसे आजकल बनती हैं नालियाँ, उस प्रकार से नालियाँ बनी हैं, साइड में भी नालियाँ बनी हैं। तो घरों की जो नालियाँ थी वो इसी में आके गिरती थी। इसके बाद ये नालियाँ जाके मुख्य नालियों में जाकर मिल जाती थी। तो हड़प्पा के नगरों में बड़ी हलचल रहा करती होगी, ये अनुमान लगाया जाता है, क्योंकि इस प्रकार की उन्नत सभ्यता उस समय निवास करती थी। यहाँ पर ऐसे लोग रहते होंगे जो नगर की खास इमारतें बनाने की योजना में जुटे रहते होंगे। ये संभवतः यहाँ के राजा रहे होंगे, शासक रहे होंगे। यह भी संभव है कि यह शासक लोगों को भेजकर दूर दूर से धातु, बहुमूल्य पत्थर और अन्य उपयोगी चीज़ें मंगवाते रहे होंगे। शासक जो रहे होंगे शायद खूबसूरत मनकों और सोने चांदी से बने आभूषणों जैसे कीमती चीज़ों को अपने पास रखते होंगे। इन नगरों में लिपिक भी रहते होंगे। लिपिक का मतलब क्लर्क वाला लिपिक नहीं, जो मुहरों पर लिखते थे और शायद अन्य चीज़ों पर भी लिखते रहे होंगे। मतलब ये लेखाकार होते थे, ये लिखते थे। इसके अलावा नगरों में शिल्पकार स्त्री पुरुष भी रहा करते होंगे। शिल्पकार का मतलब जो कि आकर्षक आभूषण वगैरह बनाते रहे होंगे। तो यहाँ से ये क्लियर नहीं होता है कि शिल्पकार सिर्फ स्त्री थी या सिर्फ पुरुष था या दोनों थे। तो ये जानकारी हमें यहाँ से प्राप्त हो जाती है। इसके बाद अगर हम बात करें आगे तो यहाँ पर देख रहे हैं कि कुछ कुएं भी प्राप्त होते हैं। ये कुएं की आकृति है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके बाद ये देखो एक मुहर मिली है, इस पर एक जानवर की तस्वीर बनी हुई है। ये उस समय की लिपि है जो कि इस मुहर पर प्रदर्शित की गई है, लेकिन ये लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है। बच्चों के खेलने के लिए ये पकी हुई मिट्टियों से खिलौने बनाए जाते थे, जो कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो इस प्रकार से सभ्यता जो थी ये काफ़ी उन्नत सभ्यता थी। अब यहाँ पर देखो ये क्या है, ये पत्थर के बाट हैं कि, और यहाँ पर देखो इन ये जो बाट बनाए गए हैं कितने सुडौल बनाए गए हैं, इसको देखो। तो शायद इनका उपयोग वस्तुओं को तोड़ने में किया जाता रहा होगा। और इसके बाद यहाँ पर देखिए ये मनके बनाए गए हैं, मतलब मालाओं में मनके भी लगते थे और ये मालाएं बनाई गई हैं। मालाओं को बनाने का जो तरीका है ये भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इनमें से कई कार्लिनियन पत्थरों से बनाए जाते थे। पत्थरों को काट और तराश कर मनके बनाए गए। इनके बीच में छेद किए गए ताकि धागा डालकर इनकी माला बन सके। मध्य में दाएं पत्थर के धारदार फलक आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अच्छा, नीचे दाएं कढ़ाईदार वस्त्र आप यहाँ पर देख, देख सकते हैं कि जो वस्त्र हैं वो कढ़ाईदार हैं। और मूर्तियाँ भी मिली हैं। ये मूर्तियाँ देख रहे हैं कि इसको बनाने वाले भी उसमें मतलब मूर्तिकार भी रहे होंगे। तो एक बहुत ही समृद्ध सभ्यता उस समय निवास करती थी। हड़प्पा सभ्यता के लोग पत्थर की मुहरें बनाते थे। मुहरों के बारे में मैंने आपको बताया था, ऐसी मुहरें बनती थी। ये मुहरें क्या थी? ये पत्थर की बनी होती थी। इन आयताकार मोहरों पर सामान्यतः जानवरों के चित्र मिलते हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोग काले रंग से डिजाइन किए हुए खूबसूरत लाल मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे। तो इसको आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। फिर चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको बताना चाहेंगे यहाँ पर कि क्या वे पत्थर के बाट बनाते थे। बाट का मतलब जैसे कि जब आप जाते हैं, फिलहाल तो डिजिटल तराजू आजकल आ गए हैं, उसके पहले जो तराजू हुआ करते थे तो एक किलो, दो किलो, आधा किलो, दो सौ ग्राम, पचास ग्राम के बाट हुआ करते थे। तो बाट, ये बाट मतलब ये उसी की बात यहाँ पर हो रही है। तो संभवतः सात हजार साल पहले मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी। मेहरगढ़ के बारे में आपको बताना चाहेंगे मेहरगढ़ की लोकेशंस क्या हो सकती है। तो यहाँ पर आप मेहरगढ़ को भी देख सकते हैं। मेहरगढ़ की लोकेशन ये है, ये जो है बेसिकली जो वर्तमान में बलूचिस्तान है, पाकिस्तान का जो एरिया है, तो वहीं पर आपको मिलेगा मेहरगढ़। तो मेहरगढ़ अब आप समझ गए होंगे। तो मेहरगढ़ में कपास की खेती होती थी, वर्तमान बलूचिस्तान की बात हो रही है। मोहनजोदड़ो से कपड़े के टुकड़ों के अवशेष, चांदी के एक फूलदान के ढक्कन, कुछ अन्य तांबे की वस्तुओं से चिपके हुए मिले हैं और पकी मिट्टी और फेन से बनी हुई तकलियां सूत कताई का संकेत देती हैं। और फेंस का मतलब समझ रहे हैं आप, फेंस। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर क्या है कि अधिकांश वस्तुओं का निर्माण विशेषज्ञों के द्वारा किया गया था। विशेषज्ञ का मतलब एक्सपर्ट होते थे उस समय, जैसे आजकल होते हैं ना एक्सपर्ट, कोई भी काम करवाने के लिए आप उसी प्रकार के व्यक्ति को खोजते हैं। घर बनवाना है तो घर बनाने के एक्सपर्ट अलग होते हैं, मूर्तिकार अलग होते हैं, चित्रकार अलग होते हैं। तो ये भी था कि उस समय जो वस्तुओं का निर्माण होता था उनके भी एक्सपर्ट होते थे। विशेषज्ञ उसे कहते हैं जो किसी खास चीज़ को बनाने के लिए खास ट्रेनिंग लेता है, जैसे कि पत्थर को तराशना, मनके को चमकाना, फिर मोहरों पर पच्चीकारी करना आदि। तो यहाँ पर इस तस्वीर को देख के आपको समझ में आ जाता होगा कि उस समय जो मूर्तिकला थी वो कितनी उच्च क्वालिटी की थी और मूर्तिकार कितने दक्ष होते थे। तो इस प्रकार से ये चीज़ें आगे बढ़ती हैं। और इसके बाद हर व्यक्ति, क्योंकि विशेषज्ञ नहीं हो सकता है, हमें पता नहीं है कि क्या सिर्फ पुरुष ही ऐसे कामों में ट्रेनिंग लेते थे या पुरुष और महिलाएं दोनों, अनुमान है कि दोनों ही रहे होंगे।
अब मैंने आपसे पूछा था ना फेंस क्या होता है। फेंस आप यहाँ पर देखिए, फेंस का मतलब पत्थर और संग प्राकृतिक तौर पर पाए जाते हैं, लेकिन फेंस को कृत्रिम रूप से तैयार किया जाता है। बालू या स्फटिक पत्थरों के चूर्ण को गोंद में मिलाकर उनसे वस्तुएं बनाई जाती हैं। इसके बाद उन वस्तुओं पर एक चिकनी परत चढ़ाई जाती है। इस चिकनी परत के रंग प्राय नीले या हल्के समुद्री हरे होते थे। फेन से मन के चूड़ियाँ, बाले और छोटे बर्तन बनाए जाते थे। वर्तमान समय में अगर आप कभी निकलेंगे यात्रा पर तो आप देखेंगे सड़कों के किनारे आपको मूर्तियाँ बेचते हुए लोग दिख जाएंगे। तो वो जो मूर्तियाँ हैं फिलहाल तो प्लास्टर ऑफ पेरिस से बनती हैं, लेकिन उस समय ये जो मूर्तियाँ बनती थी वो बालू और स्फटिक पत्थरों के पाउडर से बनती थी। इन्हें कहते हैं फेंस। अब देखो ये कच्चे माल की खोज, कच्चा माल क्या होता है? कच्चे माल उन पदार्थों को कहते हैं जो या तो नेचुरल तरीके से मिलते हैं या फिर किसान या पशुपालक उनका उत्पादन करते हैं, जैसे कि लकड़ी हो गई, धातुओं के अयस्क हो गए। ये प्राकृतिक रूप से उपलब्ध कच्चे माल हैं और इनसे कई तरह की चीज़ें भी बनती हैं। मिसाल के तौर पर किसानों के द्वारा पैदा किए गए कपास को कच्चा माल कहते हैं। इसके बाद में कताई बुनाई करके कपड़ा तैयार किया जाता है। हड़प्पा में लोगों को कई चीज़ें वहीं मिलती थी, लेकिन तांबा, लोहा, सोना, चांदी और बहुमूल्य पत्थरों के लिए वो दूर दूर तक यात्रा करते थे, आयात करते थे। ये तस्वीर देखो, इससे आपको ये आइडिया लगेगा कि उस समय चलने के लिए जो वाहन हुआ करते थे वो किस प्रकार से बनते रहे होंगे। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कि एक डिज़ाइन है, चीज़ों को एक स्थान से दूसरे स्थान में ले जाने के लिए इन गाड़ियों का भी प्रयोग होता रहा होगा। और ये क्या है, ये एक मुहर है, ये भी आप देख सकते हैं। हड़प्पा के लोग तांबे का आयात संभवतः आज के राजस्थान से किया करते थे। ये लाइन याद रखना कि हड़प्पा के लोग जो थे वो तांबे का जो आयात करते थे वो वर्तमान राजस्थान से करते थे। यहाँ तक कि पश्चिमी एशियाई देश ओमान से भी तांबे का आयात किया जाता रहा होगा। कांसा बनाने के लिए तांबे के साथ मिलाई जाने वाली धातु जो टिन होती है, टिन का आयात आधुनिक ईरान और अफगानिस्तान से किया जाता था। सोने का आयात होता था आधुनिक कर्नाटक और बहुमूल्य पत्थरों का आयात होता था गुजरात, ईरान और अफगानिस्तान से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नगरों में रहने वालों के लिए भोजन क्या था। लोग नगरों के अलावा गांव में भी रहते थे। वर्तमान समय की तरह वे अनाज उगाते थे और जानवरों को पालते थे। किसान और चरवाहे ही शहरों में रहने वाले शासकों, लेखकों और दस्तकारों को खाने के सामान देते थे। ये प्रक्रिया आज भी है। पौधों के अवशेषों से पता चलता है कि उस समय लोग गेहूं, जौ, दालें, मटर, धान, तिल और सरसों उगाया करते थे। और जमीन की जुताई के लिए हल प्रयोग में लाए जाते थे। ये देखो बच्चों के खेलने का हल मिला है, तो इसी से अंदाज़ा लगता है कि उस समय भी जो हल रहे होंगे, अब ये पत्थर का है तो बच गया, अब लकड़ी के हल रहे होंगे तो वो हल तो नष्ट हो गए हैं, लेकिन फिलहाल अंदाज़ा लग जाता है कि हल का प्रयोग किया जाता था खेतों की जुताई करने के लिए।
क्या क्या पालते थे, कौन कौन से जानवर उसमें थे? तो गाय, भैंस, भेड़ और बकरियां। और बस्तियों के आसपास तालाब और चरागाह होते थे, लेकिन सूखे महीनों में मवेशियों के झुंडों को चारा पानी की तलाश में वो दूर दूर तक ले जाया करते थे। वे बेर जैसे फलों को इकट्ठा करते थे, मछलियां पकड़ते थे, हिरण जैसे जानवरों का शिकार भी करते थे। गुजरात में हड़प्पा कालीन नगर का जब सूक्ष्म निरीक्षण किया गया तो कच्छ के इलाके में, गुजरात में है ना कच्छ, वहाँ पर खदीर बेत के किनारे धौलावीरा नगर बसा था। धौलावीरा, धौलावीरा कहाँ पर मिलेगा आपको, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये है धौलावीरा, ठीक है। अच्छा, वर्तमान में ये जो है लोकेशंस आप देख रहे हैं ना, ये गुजरात हो गया पूरा। अच्छा, मैं आपको ऐसे दिखाता हूँ, ऐसे देख समझिए, ये पूरा का पूरा गुजरात है, ठीक है। गुजरात के ऊपर ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान हो गया। पाकिस्तान के जस्ट नीचे वाला जो एरिया है ये क्या है, यहाँ पर देखो ये है धौलावीरा, समझ गए आप, ये धौलावीरा है। तो देखो फ्रेंड्स, धौलावीरा आप समझ गए। तो वहाँ से साफ पानी मिलता था और ज़मीन उपजाऊ भी थी। जहाँ हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभक्त थे, वहीं धौलावीरा जो नगर था वो तीन भागों में बांटा गया था। तो याद रखना कि हड़प्पा सभ्यता के आ, कई नगर दो भागों में थे, लेकिन धौलावीरा को तीन भागों में बांटा गया था। तो ये एक धौलावीरा की विशेषता थी। इसके हर हिस्से के चारों ओर पत्थर की ऊंची ऊंची दीवार बनाई गई थी, मतलब जो तीन हिस्से थे उसके चारों तरफ बाउंड्रीज थी और इसके अंदर जाने के लिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार बनाए जाते थे। इस नगर में एक खुला मैदान भी था जहां सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित होते थे। यहाँ मिले कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों में खुदा गया है और इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। अब ये एक अनोखा अवशेष है, याद रखना। आमतौर पर हड़प्पा के लेख मुहर जैसी छोटी वस्तु पर पाए जाते हैं, लेकिन हड़प्पा के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों पर खोदा गया हो ऐसा अवशेष सिर्फ मिलता है धौलावीरा में। ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो याद रखना कि कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों पर खोदा गया है और पत्थरों पर खोदे गए अवशेष, यानी कि जो उस समय हड़प्पियन जो स्क्रिप्ट थी उनको पत्थरों पर लिखा गया हो, बड़े बड़े पत्थरों पर, तो सिर्फ धौलावीरा ऐसा ही ऐसी जगह है जहां से ऐसे अवशेष प्राप्त होते हैं। गुजरात की खंबात की खाड़ी में मिलने वाले साबरमती की एक उपनदी के किनारे बसा लोथल नगर। लोथल कहाँ पर मिलेगा आपको? तो देखो लोथल वाला जो एरिया है, अब मैं आपको दिखाता हूँ खंबात की खाड़ी। तो खंबात की खाड़ी, गल्फ ऑफ खंबात, ये देखो ये है खंबात की खाड़ी, ठीक है। ये यहाँ पर क्या है, ये देख रहे हो आप, कच्छ है, कच्छ है। ये ऊपर वाला, ऊपर वाला जो जो हिस्सा है ये रन ऑफ कच्छ है, ठीक है।
ये पाकिस्तान है, तो आप देख रहे हैं रन ऑफ कच्छ में पाकिस्तान की एक लंबी बाउंड्री है। फिर आप नीचे आएंगे तो देखो ये गल्फ ऑफ कच्छ है, ठीक है, कच्छ की खाड़ी है, और ये है खंबात की खाड़ी। दोनों खाड़ियाँ जो हैं अरेबियन सी में आकर मिल रही हैं, ये भी आप देख रहे हैं। तो यहीं पर, यही जो लोकेशन है, यहीं पर लोथल नगर विकसित हुआ था। जो लोथल था वो यहीं पर विकसित हुआ। और यहाँ जो लोथल नगर है, यहाँ से कीमती पत्थर जैसा जो कच्चा माल था वो आसानी से मिल जाता था। यह पत्थरों, शंखों और धातुओं से बनाई गई चीज़ों का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। और लोथल में एक भंडारगृह भी मिला है। इस भंडारगृह से कई मोहरें मुद्रांकन या मुहरबंदी, गीली मिट्टी पर दबाने से उनकी जो छाप होती है उसे कहते हैं मुद्रांकन या मुहरबंदी। तो इस प्रकार की चीज़ें भी यहाँ पर मिली हैं। अब ये जो स्थान आप देख रहे हैं ये लोथल का बंदरगाह है। एक बड़ा सा तालाब दिख रहा है आपको। यहाँ पर जो नावें थी, अब इस समय की तरह वहाँ उस समय तो बड़े बड़े टाइटेनिक हुआ नहीं करते थे। जो नावें थीं वो बस इसी साइज की हुआ करती थी। तो समुद्र के रास्ते जब लोग आते थे तो इसी तालाब में आते थे और यहीं से ये पोर्ट था उस समय का, ये बंदरगाह था, ठीक है। तो एक बड़ा तालाब था और ये लोथल में पाया गया है। तो यहाँ पर एक इमारत मिली है जहाँ संभवतः मनके बनाने का भी काम होता है। याद रखना कि मनके बनाने की, मनके बनाने की जो फैक्ट्री है वो लोथल में मिली है। पत्थर के टुकड़े, अधबने मनके, मनके बनाने वाले उपकरण और तैयार मनके भी इसी फैक्ट्री में मिले हैं, इसी इमारत में मिले हैं। ये मिट्टी आप देख रहे हैं, इस मिट्टी की विशेषता क्या है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसको जो है मुहर लगाया गया है। मतलब ये कि उस समय जो सामान भेजे जाते थे, जो सामान एक्सपोर्ट होते थे, उस पर मिट्टी का लेप करके, मिट्टी से सील बंद करके एक मुहर लगाई जाती थी। अगर ये मुहर मौजूद है तो मतलब कोई छेड़खानी नहीं हुई है। उसी प्रकार से जिस प्रकार से आजकल अमेजन और फ्लिपकार्ट वाले जब आपको सामान भेजते हैं तो वहाँ पर एक स्टिकर लगा देते हैं और उसको खींचने पर वो नीला हो जाता है, तो मालूम होता है कि टेम्परिंग हुई है। तो इस प्रकार से व्यवस्था उस समय भी की गई थी। धीरे धीरे ये जो सभ्यता थी वो सभ्यता खत्म हो गई। लगभग उनतालीस सौ साल पहले एक बड़ा बदलाव देखने को मिलता है। तो सभ्यता के अंत का कारण तो समझ में नहीं आता है, न ही कोई इतिहासकार इसके बारे में स्पष्ट रूप से बता पाता है। लेकिन अंततः आज से लगभग उनतालीस सौ साल पहले, चार हज़ार साल पहले ये सभ्यता जो थी वो नष्ट हो गई। अचानक लोगों ने इन नगरों को छोड़ दिया। लेखन, मुहर और बाटों का प्रयोग बंद हो गया। दूर दूर से कच्चे माल का आयात काफ़ी कम हो गया। मोहनजोदड़ो में सड़कों पर कचरे के ढेर बनने लगे। जल निकास प्रणाली नष्ट हो गई, मतलब देखभाल करने वाला कोई नहीं था। सड़कों पर ही झुग्गीनुमा घर बनाए जाने लगे। सब क्यों हुआ कुछ पता नहीं। कुछ विद्वानों का कहना है कि नदियां सूख गई थी, अन्य का कहना है कि जंगलों का विनाश हो गया था। कुछ लोग कहते हैं कि बाढ़ आई रही होगी, कुछ लोग कहते हैं कि विदेशी आक्रमणकारियों ने आक्रमण किया होगा। बहुत सारी वजहें लोग कल्पना के आधार पर बताते हैं। और फिलहाल धीरे धीरे ये जो सभ्यता थी वो नष्ट हो गई आज से चार हज़ार साल पहले।
तो मवेशियों के बड़े बड़े झुंडों से चारागाह और घास वाले मैदान समाप्त हो गए होंगे, ये भी अनुमान है। कुछ इलाकों में बाढ़ आई होगी, ये भी अनुमान है। लेकिन इन कारणों से यह स्पष्ट नहीं हो पाता है कि सभी नगरों का अंत एक साथ कैसे हो गया। ये एक बड़ा सवाल है, इसका उत्तर अभी तक खोजा नहीं गया है। ऐसा लगता है कि शासकों का नियंत्रण खत्म हो गया होगा, यानी कि कुछ ऐसी वजहें रही होंगी कि वहाँ पर जो जनता थी अपने आप ही वहाँ से मूव कर गई होगी। जो कुछ भी हुआ हो, परिवर्तन का असर बिल्कुल साफ दिखाई देता है। आधुनिक पाकिस्तान की सिंध और पंजाब की बस्तियां उजड़ गईं। कई लोग पूर्व और दक्षिण के इलाकों में नई और छोटी बस्तियों में जाकर बस गए। इसके बाद लगभग 1400 साल बाद नए नगरों का विकास हुआ। इसके बारे में हम जो अगला चैप्टर है उसमें पढ़ेंगे। यहाँ पर देख रहे हैं आप, ये तस्वीर आप पहचान रहे होंगे, ये मिस्र के पिरामिड है। लगभग 5000 साल पहले मिस्र में शासन करने वाले राजाओं ने सोना, चांदी, हाथी दांत, लकड़ी और हीरे जवाहरात लाने के लिए अपनी सेनाएं दूर दूर तक भेजी थी। बड़े बड़े मकबरे बनवाए, इन्हें पिरामिड के नाम से जाना जाता है। राजाओं के मरने पर उनके शवों को इन्हीं पिरामिडों में रखकर दफनाया जाता था। और ये पिरामिड वास्तव में दुनिया के कुछ अबूझ रहस्यों में शामिल हैं। ये इतने मजबूत पिरामिड क्यों बनाए गए, इसके बारे में अभी तक सिर्फ अनुमान लगाया जाता है। हालांकि कुछ पिरामिडों को खोला भी गया तो पता चला कि वहाँ पर राजा का शव रखा है। शव के पास वो सारी चीज़ें रखी हुई हैं जो कि एक जीवित व्यक्ति प्रयोग में लाता है। इसमें खाद्यान्न, पेय, वस्त्र, गहने, बर्तन, वाद्य यंत्र, हथियार और जानवर भी शामिल हैं। कुछ पिरामिडों से शहद भी मिलता है। अच्छा, आपको बताएं, शहद एक ऐसी चीज़ होती है जो कि मतलब लगभग चालीस हज़ार साल तक खराब नहीं होती है अगर उसमें कोई मिलावट न किया जाए। और इसे कौन बनाता है? मधुमक्खियाँ बनाती हैं। तो इस प्रकार से ये जो परंपरा थी और ये जो सभ्यता थी शुरू भी हुई और उसका अंत भी हुआ। तो इस प्रकार से चैप्टर भी ख़त्म होता है। आगे के जो आगे के जो चैप्टर हैं वो और भी इंटरेस्टिंग हैं। अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही है तो बने रहिए हमारे साथ और पढ़ते रहिए। Thank you so much, have a great day. जय हिंद।